चुनाव आएगा तो वादा होगा करोड़ों रोजगार मिलने का, बात होगी बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ। बेटी पढ़ने जाएगी तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी यानी बीएचयू जैसी जगह पर उसके साथ रेप हो जाएगा और फिर जो विरोध करेंगे उनको सताया जाएगा और चार पांच दिन बीत जाने के बाद भी अपराधियों को गिरफ्तार नहीं कर पाएगी यूपी की पुलिस। और जब नौकरी करने जाएंगी Dial 100 में उनको नौकरी मिलेगी बारह हजार रुपए की, चार सौ रुपए रोज की, आठ नौ घंटे काम करने की। और जब वो अपनी तनख्वाह बढ़ाने की मांग करेंगी तो उनकी लाइट काट दी जाएगी, वॉशरूम का दरवाजा बंद कर दिया जाएगा, लॉक कर दिया जाएगा और जब सड़क पे उतरेंगी तो उनके साथ बदतमीजी होगी। यह है यूपी का आदर्श मॉडल जिसको लेके yogi adityanath पूरे देश में घूमते हैं कि हमने यूपी को यह बना दिया है, वो बना दिया है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि उन्होंने यूपी को असल में क्या बनाया है। नमस्कार, टीसीएच पर आपका स्वागत है। uttar pradesh यानी आदित्यनाथ का राज, योगी राज, जहां कहा जाता है कि सारी समस्याएं खत्म हो गई हैं। yogi adityanath अलग-अलग स्टेट्स में चुनाव प्रचार करने के लिए जाते हैं और जो सांप्रदायिक बातचीत करते हैं उसके अलावा लगातार कहते हैं कि uttar pradesh में कानून व्यवस्था बहुत अच्छी हो गई है, uttar pradesh में बाकी सारी चीजें बड़ी अच्छी हो गई हैं, बहुत विकास हो रहा है। अभी पिछले हफ्ते हम लोगों ने देखा था जो कुछ बीएचयू में हुआ, एक महिला के साथ जो कुछ हुआ, और उसके बाद जब बच्चे बीएचयू के गेट पर आकर बीएचयू के अंदर विरोध कर रहे हैं तो खबरें ऐसी आ रही हैं कि उस विरोध को ही दबाने की कोशिश किया जा रहा है। अब तक बीएचयू के अपराधी गिरफ्तार नहीं हुए हैं। और कल एक और खबर वहां से आई। खबर यह आई कि जो वहां हेल्पलाइन नंबर है 112, उसको जो लड़कियां चलाती हैं वो आंदोलन पे है। पहले तो ये 112 नंबर है क्या? दिल्ली में Dial 100 है, यूपी में Dial 112 है, ये है क्या? अगर आप लोगों को विदेशी फिल्मों का शौक होगा और हॉलीवुड की फिल्में आप देखते होंगे तो अमेरिका में एक इमरजेंसी नंबर आपको मिलता है 911। इस नाम से भी फिल्में बनी हुई हैं, बहुत सारी फिल्मों में 911 का आता है कि कोई परेशानी में है, 911 पे फोन करता है, तुरंत उसको मदद उपलब्ध कराई जाती है। इसी मॉडल पर इंडिया में, भारत में एक सिंगल इमरजेंसी लाइन लॉन्च की गई थी दो हज़ार उन्नीस, 2019 में। 112 नंबर की यह हेल्पलाइन थी जिस पर कभी भी आप फोन करके और कोई भी सुविधा वहां से ले सकते हैं। कोई परेशान कर रहा है आपको, आपके अगल बगल आपको लगता है कोई ऐसी हरकत हो रही है तो आप इमरजेंसी में वहां पे फोन करके और कनेक्ट हो सकते हैं। बड़ा प्रचार किया गया इसका, yogi adityanath जी ने खुद इसका उद्घाटन किया। उद्घाटन में बड़ा अच्छा ड्रेस पहने हुए वो महिलाएं दिखी जो 112 को संभालेंगी। कई सारे यूट्यूबर्स को दिया गया इसका प्रमोशन, जिन्होंने बाकायदा प्रमोट किया इसको। और इस वाली सुविधा को देश भर में घूम घूम के यह बताया जाता है कि यह बहुत बड़ा काम हुआ और इसमें कोई दो राय नहीं है कि एक बहुत जरूरी काम हुआ है और 112 से बहुत सारे लोगों को बहुत सारी मदद मिली है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से यूपी में यह Dial 112 की जो सेवा है वो बाधित है। कारण कि इसमें 600 के आसपास जो महिलाएं भर्ती की गई थीं, जिनका काम कॉल उठाना है, उनको आप कॉल टेकर्स कह सकते हैं, कॉल सेंटर ही है बेसिकली। तो उस कॉल सेंटर में जो महिलाएं काम कर रही थीं, उन्होंने अपने वेतन में बढ़ोतरी की मांग को लेकर काम करना बंद कर दिया है। गाजियाबाद, प्रयागराज जो इलाहाबाद था पहले, और लखनऊ में यह हड़ताल चल रही है और केवल इन तीन सेंटर्स पे रोज 75,000 यानी 75,000 कॉल आते हैं जो हड़ताल के कारण बाधित है। अब कारण क्या है इस हड़ताल का? असल कारण यह है कि इस नियुक्ति में एक तो ऑफर लेटर नहीं दिया गया है, दूसरे उनकी तनख्वाहें बहुत कम हैं। ये लड़कियां कह रही हैं, जो महिलाएं बैठी हुई हैं वो कह रही हैं कि टेक महिंद्रा कंपनी ने उनका चयन किया था। पिछले हफ्ते टेक महिंद्रा कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया, उसके बाद एक नई कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिला, वी विन कंपनी को। अब ये नई कंपनी, इनका आरोप है कि उन्हें नौकरी से निकालने की तैयारी कर रही है। और यही नहीं है, जो पहले की आउटसोर्स कंपनी थी टेक महिंद्रा, उससे अभी तक इनको कोई नया नियुक्ति पत्र मिला नहीं है और नई भर्तियां शुरू हो गई हैं। इन महिलाओं का कहना है कि इनसे वादा किया गया था कि 18,000 रुपए की सैलरी दी जाएगी, लेकिन जो सैलरी मिल रही है वो 10 से 12,000 की सैलरी मिल रही है। इस बात को समझने की जरूरत है। 12,000 रुपए महीना, जरा सोच के देखिए, और काम कितना, 8 घंटे। और वो ऐसा काम नहीं है कि 8 घंटे के बीच में उठ के आप चाय पीने चले जाएं, घूमने चले जाएं, कुछ भी कर लें। ये एक ऐसा काम है जिसमें आपको बिल्कुल 8 घंटे लगे रहना है। वहां पर कोई कॉल इमरजेंसी की आती है तुरंत उठाना है, क्योंकि किसी भी कॉल, कोई भी कॉल ऐसे ही नहीं आती है, सारी इमरजेंसी की आती है। लोग जो परेशानी में फंसते हैं वो फोन करते हैं। यानी 8 घंटे और कई बार 8 घंटे से ऊपर आपको काम करना है। और सैलरी कितनी मिल रही है? 12,000 रुपए। 12,000 रुपए को अगर प्रतिदिन पे कीजिएगा 400 रुपए। पेट्रोल कितने का मिलता है? 100 रुपए लीटर। प्याज क्या रेट चल रही है? 60-70 रुपया किलो। टमाटर 40 रुपए किलो, मटर 100 रुपए किलो, आलू 40 रुपए किलो। ये सब मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं कि जिस तरह से महंगाई देश के अंदर बढ़ी है, 4 साल से उनका वेतन नहीं बढ़ा है। 12,000 रुपए केवल वेतन मिलता है। अगर आप लखनऊ जैसे शहर में, गाजियाबाद जैसे शहर में या इलाहाबाद जैसे शहर में दो कमरे का मकान ढूंढने जाएंगे तो वो भी आपको बारह हजार में मिलना आसान काम नहीं है। बाकी सब तो छोड़ दीजिए, बारह हजार रुपए में कोई अपनी दाल रोटी नहीं चला सकता। दिल्ली जैसे शहर में, गाजियाबाद दिल्ली में बहुत फर्क नहीं है। दिल्ली जैसे शहर में बारह हजार रुपए तो आपके उसका एक बड़ा हिस्सा तो केवल ऑफिस आने जाने में आपका खर्च हो जाएगा। अगर सौ रुपए रोज का भी खर्चा अगर रखें, मिनिमम मेट्रो में लद के जाएं, बस से जाएं, सौ रुपए रोज का भी खर्चा हो तो अगर पच्चीस दिन ऑफिस जाना है आपको तो ढाई हजार रुपए तो ये खर्च हो गए। सिर्फ बारह हजार रुपए उनको इनकम दी जा रही है। उनसे कहा गया था कि आपको अट्ठारह हजार रुपए का वेतन मिलेगा। अठारह हजार रुपए भी कोई बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन ये सैलरी भी नहीं बढ़ाई गई। असल में सरकार जो हमारी है, यूपी की सरकार, जब पिछली बार चुनाव हुआ था तो सबसे बड़ा प्लान था और उस पर वोट भी मिले, पांच किलो महीने का अनाज देने का। भीख में पांच किलो अनाज दे दो, और उसको भी समझने की जरूरत है वो भीख नहीं है। पहले लोगों के पास राशन कार्ड होते थे, राशन कार्ड पे बेहद सस्ता गेहूं भी मिलता था, चावल भी मिलता था, शक्कर भी मिलती थी, चीनी भी मिलती थी, तेल भी मिलता था मिट्टी का। और मैं तो उस समय का हूं, हमने वो वक्त देखा है जब राशन कार्ड पे कॉपियां मिलती थी, नमक मिलता था और क्या नहीं मिलता था। वो सारा सिस्टम धीरे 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 खत्म कर दिया गया। पहले राशन कार्ड पे सबको मिलता था, फिर यह हुआ बीपीएल को मिलता है और अब पता नहीं किसको मिलता है। और उसकी जगह पे पांच, पांच किलो अनाज दे दीजिए आप, लेकिन नौकरी नहीं दे सकते हैं। कोई आता है सत्ता में तो दो करोड़ रोजगार हर साल देने वाला था, कोई पच्चीस लाख रोजगार हर साल देने वाला था, लेकिन रोजगार के नाम पे मिला क्या? ठेंगा। ऐसी ही नौकरियां मिली और यह आज नहीं शुरू हुआ है, ये दो हज़ार दस के आसपास ये एक पूरी प्रक्रिया शुरू हुई जिसमें पूरे देश में सिर्फ ऐसे ही रोजगार पैदा किए जा रहे हैं। किसी में पंद्रह हजार मिलता है, किसी में अठारह हजार मिलता है। और जो लोग चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं कि हफ्ते में सत्तर घंटे की नौकरी होनी चाहिए, आठ दिन में सत्तर घंटे आदमी को नौकरी करना चाहिए, जोड़ लीजिए कितना होता है, सात दिन में सत्तर घंटे, सॉरी, यानी रोज दस घंटे आपको नौकरी करनी चाहिए। दिल्ली जैसे शहर में है, एक घंटे जाने का, एक घंटे आने का, यानी बारह घंटे आपको नौकरी करना चाहिए, छह सात घंटे सोने के चाहिए, बाकी किसी के लिए कोई समय नहीं है। लेकिन वो ये बात कभी नहीं करते हैं कि मिनिमम तनख्वाह कितनी होनी चाहिए। अदानी, अंबानी, एमएलए, एमपी, मिनिस्टर लाखों करोड़ों कैसे आते हैं कैसे जाते हैं पता ही नहीं चलता। एक एक पार्टी पर, एक एक शादी पर करोड़ों खर्च कर दिए जाते हैं। अभी चुनाव चल रहा है, एक एक उम्मीदवार करोड़ों में खर्च कर रहा होगा। लेकिन आम आदमी को नौकरी के नाम पर यह मिलता है लॉलीपॉप। बारह हजार, अठारह हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार की नौकरी मिलती है, जिसमें दिल्ली जैसे शहर में अगर आपका परिवार है और एक भी बच्चा है तो उसको पढ़ाना लिखाना और किसी घर में रहना लगभग लगभग असंभव है। आपको जाके उन इलाकों में रहना पड़ता है जहां ना पानी है ना लाइट है।
जहां सड़कों के नाम पर पता नहीं क्या है और इतनी पतली गलियां हैं कि आपके घर में हवा तक नहीं आती है। हमने एक वीडियो किया था, लंबा वीडियो किया था, डॉक्यूमेंट्री जैसा, जिसमें हम मुस्लिम इलाकों में गए थे और हमने देखा था कि लोग वहां किन हालात में रह रहे हैं। इस तरह का रोजगार दिया जाता है और जब कोई मांग होती है तनख्वाह बढ़ाने की तो वो होता है जो इन औरतों के साथ हुआ। जो ही इन्होंने अपने दफ्तर में धरना प्रदर्शन शुरू किया, उसके बाद प्रशासन सीधे दमन पे उतर गया। सबसे पहला काम क्या किया गया? उनकी लाइट काट दी गई। दूसरा काम क्या किया गया? शौचालय जो होता है, बाथरूम जो होता है, वॉशरूम जो होता है, उसको लॉक कर दिया गया ताकि ये, ये जो महिलाएं हैं ये वॉशरूम तक में ना जा सकें। आप ये सोचिए कि वॉशरूम बंद करने का क्या मतलब है। यह तो मनुष्य की सामान्य जरूरत है और महिलाओं के लिए तो विशेष तौर पर जरूरत है। मर्द तो हमारे यहां आप जानते हैं ये खुले में कुछ भी करते हैं, लेकिन जब आंदोलन शुरू हुआ तो सरकार की नीयत आप देखिए कि ना केवल उनकी बिजली काट दी गई बल्कि उनका जो शौचालय था, उनका जो वॉशरूम था, उनको क्लोज कर दिया गया। 24 घंटे से ज्यादा समय तक ऐसे माहौल में वो औरतें लगातार प्रदर्शन करती रहीं और उसके बाद जब yogi adityanath यानी मुख्यमंत्री महोदय से मिलने के लिए वो सड़क पर निकली तो पुलिस ने उन्हें रास्ते में रोक लिया, मार पिटाई हुई और काफी खींचतान दिखाई दी और उसके बाद हिरासत में लेकर इको गार्डन भेज दिया गया। वहां नई आउटसोर्सिंग कंपनी वाले जब दबाव ज्यादा पड़ा होगा तो वो ऑफर लेटर लेकर पहुंचे वहां पर, लेकिन औरतें इस बात से संतुष्ट नहीं हैं और उनका प्रदर्शन अभी भी जारी है। पीएसी को शायद वहां पर नियुक्त किया गया है। एक बयान आया है एडीजी 112 अशोक कुमार सिंह साहब का। उनका कहना है कि हड़ताल कर रही लड़कियां, लड़कियों के बीच में कुछ कंफ्यूजन है, बच्चियां वेतन को लेकर कंफ्यूज हैं, इनको ऑफर लेटर दिया जाना है और अभी इन्हें मौखिक रूप से बताया गया है। इनको बता दिया गया है कि पहले जो वेतनमान निर्धारित हुआ था वो सेमी स्किल कैटेगरी में था, लेकिन अब इसे स्किल कैटेगरी में किया है, जिसकी वजह से वेतन भी बढ़ेगा। बाकी इसके साथ जो सरकार के कानून है उसके तहत इसमें पीएफ बोनस जैसे सरकारी नियम और कटौती वगैरह का भी अनुपालन करके विश्वास दिलाया जाएगा कि नौकरी सुरक्षित है। लेकिन एडीजी 112 के अलावा किसी सरकारी ऑफिसर या किसी मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर का बयान नहीं आया है। विपक्ष के जो नेता हैं अखिलेश यादव, उनका बयान आया है। इसके अलावा कांग्रेस के जो नेता हैं, वहां के अध्यक्ष जो हैं अजय राय जी, वो उनसे मिलने गए थे। ये सारा कुछ हुआ है। अब सवाल असल ये है कि ये सरकारें किसी टेक महिंद्रा, किसी इससे किसी उससे रोजगार क्यों दिलवा रही हैं? सब कुछ ठेके पे क्यों हो रहा है? जो सरकारें जिनके मुख्यमंत्री करोड़ों के हवाई जहाज में घूमते हैं, जिनके एमएलएस के पास करोड़ों करोड़ों रुपए होते हैं, सबके पास बड़े-बड़े बंगले होते हैं, बड़ी-बड़ी गाड़ियां होती हैं, वहां पर लोगों को रोजगार क्यों नहीं दिया जा सकता है? क्यों नहीं इनकी नियुक्ति वैसे ही की जा सकती है जैसे पुलिस विभाग में नियुक्ति होती है, जैसे बाकी जगहों पर नियुक्ति होती है, जिसमें इनको सरकारी नियमों के अनुसार तनख्वाह मिले, समय पर प्रमोशन मिले, छुट्टियां मिले और सारी सुविधाएं मिले।
मैं बताता हूं ऐसा इसलिए किया जाता है। सोचिएगा जरा सा, बेरोजगारी से फायदा किसको होता है? आप कहेंगे यह क्या बात हुई, बेरोजगारी से फायदा? मैं बताता हूं आपको। मान लीजिए आप किसी कंपनी के मालिक हैं और नौकरी निकालते हैं और देश में जबरदस्त बेरोजगारी है, तो क्या होगा? लाइन लग जाएगी। कोई पंद्रह हजार में काम करने को तैयार नहीं होगा तो अगला बारह हजार में काम करने को तैयार हो जाएगा, क्योंकि कहा जाता है कुछ नहीं से कुछ भला। घर में बैठा है, भूखा मर रहा है, मां बाप के रोज ताने सुन रहा है, तो चलो बारह हजार पंद्रह हजार जो मिलेगा लेके नौकरी कर लेगा। लेकिन वहीं अगर मान लीजिए कि बेरोजगारी नहीं है, रोजगार है, तो क्या होगा? वो तभी आपके यहां नौकरी ज्वाइन करेगा जब उसको उसकी योग्यता के अनुसार वेतन मिलेगा। तो बेरोजगारी का सबसे बड़ा फायदा होता है प्राइवेट सेक्टर को कि वो अपनी तनख्वाहें जितनी चाहे उतनी कम कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर होता ही इसीलिए है कि अपने प्रॉफिट को जितना चाहे बढ़ा सके, और उस प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए सबसे जरूरी यह होता है कि अपने कर्मचारियों को न्यूनतम तनख्वाह देनी पड़े। अगर वो सौ रुपए कमा रहा है और कर्मचारी को बीस रुपए तनख्वाह दे रहा है, तो अगर कर्मचारी पंद्रह में मान जाएगा तो उसकी प्रॉफिट एक सौ पांच रुपए हो जाएगी। और आप जानते हैं कि बिजनेसमैन ऐसे लोग होते हैं जिनकी भूख कभी खत्म नहीं होती है। तो यह हालत है देश की। किसान जब अपने हक के लिए उतरता है उसको लाठी पड़ती है। दिल्ली में आंगनवाड़ी की जो कार्यकर्ता हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री भी बहुत बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, जब आंगनवाड़ी की कार्यकर्ता सड़क पर उतरती हैं तो उनको लाठी पड़ती है। राजस्थान में बेरोजगार सड़क पर उतरते हैं, उनको लाठी पड़ती है। मैंने तीन स्टेट इसलिए आपको गिनाए कि सरकार किसी की भी हो, ये परमानेंट रोजगार देने की जगह सबका काम एक ही है कि कैसे भी ठेके पे निपटाओ, बारह हजार, पंद्रह हजार, सोलह हजार, अठारह हजार पर लोग नौकरियां करें, जिस दिन मन करे रखो, जिस दिन मन करे निकाल दो, और जिसकी नौकरी पर चौबीस घंटे तलवार लटकी हुई है वो सवाल तो क्या उठाएगा। ऐसे में बिहार से जो खबर आई है वो निश्चित रूप से खुश करने वाली है, जहां एक साथ लाखों लोगों को परमानेंट शिक्षक की नौकरी दी गई। पता नहीं लेकिन बाकी स्टेट इससे कुछ सीखेंगे या नहीं सीखेंगे। अभी तो सवाल यह है कि uttar pradesh के मुख्यमंत्री जो इतनी बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग जो इतनी बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, वो अपने यहां बारह हजार रुपए पर काम करने वाली लड़कियों के ऊपर लाठियां चलवाते हैं, उनका दमन करते हैं, शौचालय तक बंद कर देते हैं, जब वो अपनी नौकरियों के लिए बेहतर स्थिति और बेहतर तनख्वाह की मांग कर रही हैं। मुझे लगा कि यह एक ऐसा इशू है जो बहुत सनसनीखेज भले ना हो, लेकिन जिस पर बात किया जाना जरूरी है। अगर हम नहीं बात करेंगे तो ऐसे इशू पर कौन बात करेगा? और अगर आपको भी लगता है कि ऐसे इश्यूज पर बात होनी चाहिए तो आपसे मेरा सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जहां तक पहुंचा सकते हैं पहुंचाइए, हमारे चैनल से जुड़िए, ताकि हम लगातार सत्ता की आंख में आंख डालकर इस तरह के मुद्दों पर बात कर सकें। आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया।